शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। अनलॉक एक पर पुलिस आयुक्त से फेसबुक लाइव के माध्यम से चर्चा करेंगे रामकृष्ण ओझा। corona लॉकडाउन में कई तरह की परेशानियां नागरिकों को हो रही थी। लॉकडाउन के दौरान शहर की दुकानें और सभी संस्थान भी बंद है। शहर में nagpur पुलिस का अच्छा सहयोग नागरिकों ने किया। पुलिस और नागरिकों ने मिलकर एक दूसरे की मदद की। पुलिस ने भी इस दौरान नागरिकों की मदद करने की कई मिसालें पेश की है। अब बढ़ते हुए संक्रमण में जब लॉकडाउन अनलॉक एक शुरू हुआ है, अनलॉक के बाद शहर में कई दुकानें, मॉल शुरू हो चुकी है। इस दौरान अब नागरिकों को कैसे पुलिस की मदद करनी है, किस तरह से nagpur के नागरिकों के और पुलिस के संबंध बेहतर होंगे, कैसे नागरिक पुलिस का सहयोग करेंगे, शहर के नागरिकों को किस तरह से नियमों का पालन करना होगा। लॉकडाउन के बाद मार्केट में मंदी आई है। आर्थिक स्थिति को पटरी पर लाने के लिए अनलॉक में नागरिक कैसे पुलिस की सोशल डिस्टेंसिंग में मदद कर सकते हैं, nagpur पुलिस के साथ समन्वय बनाकर कैसे दोनों एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, इन सभी विषयों पर प्रभावती ओझा स्मृति सेवा संस्था के संस्थापक और कांग्रेस पार्टी के महाराष्ट्र प्रदेश के महासचिव रामकिशन ओझा ने nagpur शहर के पुलिस आयुक्त डॉक्टर भूषण कुमार उपाध्याय के साथ चर्चा के लिए फेसबुक लाइव का आयोजन किया है। 15 जून को ठीक 5 बजे पुलिस आयुक्त लाइव में नागरिकों से रूबरू होकर चर्चा करेंगे। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।